एक इन्वेस्टर ने groww ऐप या फिर angel one की जो ऐप आती है, इस प्रकार की बहुत सारी ऐप हैं, उसने 1 अप्रैल 2024 को quant small cap mutual funds की 10 लाख रुपए का लमसम Investment किया। लेकिन वहां पर क्या हुआ देखिए, quant small cap mutual fund direct growth की यदि बात करें, 1 अप्रैल 2024 को इसकी NAV थी दो सौ तिरपन दशमलव बत्तीस की, लेकिन उसके पास स्टेटमेंट आया तो जो उसकी यूनिट्स एलोकेट की गई थी उसकी NAV थी 3 अप्रैल 2024 की, जो कि NAV दो सौ तिरपन से बढ़कर हो गई थी दो सौ अट्ठावन रुपए सैंतीस पैसे। यानी कि यहां पर पर यूनिट्स की पर NAV जो डिफरेंस था वो था पांच रुपए पांच पैसे का। अब इस प्रकार से यदि उसकी जो डेट थी 1 अप्रैल को जिस समय उसने ऑर्डर पुट किया था उस दिन यदि उस 10 लाख रुपए की यूनिट्स मिलती तब यूनिट्स मिलती उनतालीस सौ सैंतालीस, लेकिन किसी कारण से उसको यूनिट्स मिल रही हैं अड़तीस सौ सत्तर। डिफरेंस आता है जो उसको यूनिट्स कम मिली है वो मिली है 77। और यदि इस वाली NAV से दो सौ अट्ठावन दशमलव दो सौ अट्ठावन राउंड फिगर में कैलकुलेट करें इसको, तब 77 यूनिट्स की वैल्यू निकल कर आती है उन्नीस हजार आठ सौ छियासठ। तो Hello Everyone, नमस्कार, राम राम। मैं हिमाचल सिंह आज की वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं Investment Ka Funda चैनल में। आज इसी टॉपिक पर बहुत कुछ आपको मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं, क्योंकि कई दर्शकों को कमेंट आ चुके हैं, angel one हो, groww हो या फिर किसी और तरीके की जो Mutual Fund या फिर डीमैट ब्रोकर्स वाली जो एप्लीकेशंस है जहां से आप लोग Mutual Fund में भी Investment करते हो। वैसे मैं कई बार अपनी वीडियोस में आपको बता चुका हूं कि यदि आपको Mutual Fund में डायरेक्ट प्लान में Investment करना है, सबसे सेफर सबसे रिलायबल जो तरीका है वो है कि जिस भी AMC का, जिस भी Mutual Fund कंपनी का आपको Mutual Fund परचेज करना है, उसके ऑनलाइन पोर्टल वेबसाइट पर जाइए, वहां अपनी आईडी बनाइए, सारे डॉक्यूमेंटेशन कराइए, केवाईसी कराइए, वहीं से आप अपना एसआईपी या फिर लमसम Investment कीजिए। कोई लफड़ा नहीं है, कोई थर्ड पार्टी बीच में नहीं है। लेकिन यदि ये सच है तो ये बहुत बड़ा SCAM चल रहा है कि मैंने 1 अप्रैल को यूनिट्स परचेज की हैं, ऑर्डर लगाया है, लेकिन मुझे 2 दिन बाद की NAV क्यों मिल रही है। अब इसमें SCAM कहां है? क्या एप्लीकेशन जो groww है या angel one है, कोई यहां पर मेरे पास कुछ प्रूफ नहीं है, लेकिन कई लोगों ने इस प्रकार के कमेंट किए हैं, उनके साथ हुआ होगा तब वो कह रहे हैं। अब इसको नेक्स्ट लेवल पर जांचना पड़ेगा कि क्या ऐसा कुछ चल रहा है, क्या किसी और के साथ भी ऐसा हुआ है। तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कमेंट करके बताइएगा जरूर क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ। उससे पहले हमें यह पता होना जरूरी है कि कहीं हमारी तरफ से कोई मिस्टेक तो नहीं हुई है, क्या हमने टाइम लिमिट के अकॉर्डिंग ऑर्डर पुट किया था, हमारा जो पेमेंट का मेथड था वो ठीक था, हमारा टेक्निकल एरर तो कुछ नहीं आया, इंटरनेट की कोई प्रॉब्लम तो नहीं थी। उसके बाद हमें कंफर्म करना पड़ेगा जो भी प्रोवाइडर है, ट्रांजैक्शन प्रोवाइडर है, यानी कि groww ऐप हो गया groww के केस में, angel one हो गया, जीरोधा हो गया, जो भी हो गया, एक्स वाई जेड हो गया, ठीक है, उस केस में उनसे हमें पता करना पड़ेगा कि ऐसा हुआ क्यों है। जो रीजन वो बता रहे हैं आपको, यदि वो आपको वैलिड लगता है तब तो ठीक है, यदि कुछ डाउट आपके मन में है तो फर्दर इन्वेस्टिगेशन करने की जरूरत है। इसकी कंप्लेन आप फर्दर सेबी के पास भी कर सकते हो।
और कुछ और कस्टमर्स को आप यदि ऐसे मिलते हैं आपको ग्रुप ऑफ कस्टमर्स बना के, तब भी आप इसकी कंप्लेंट रेज कर सकते हो या मुझे भी बता सकते हो, मैं आपकी कंप्लेंट खुद सेबी के पास मेल करके या किसी और तरीके से पहुंचा दूंगा, ठीक है। तो अब यह समझना जरूरी है कि कैसे कब आप ऑर्डर पुट करो जिससे कि सेम डे की NAV आपको मिल जाए और उसके बाद आपकी तरफ से कोई भी ऐसा नेगेटिव पॉइंट ना छूटे कि जो आपको ट्रांजैक्शन प्रोवाइडर है, जो भी एप्लीकेशन है, वो आपको बोल दे कि ये आपके कारण हुआ है, आपने ये मिस्टेक की है। तो इसमें क्या है, एक तो सबसे पहले जितना जल्दी आपको मतलब ट्रांजैक्शन करोगे, 3 बजे से पहले पहले आपका ट्रांजैक्शन हो जाना चाहिए। अब ट्रांजैक्शन होने का मतलब क्या है, आपका पेमेंट आपकी बैंक अकाउंट से कटकर और जी Mutual Fund कंपनी के अकाउंट में पहुंच जाना चाहिए। ऐसा नहीं है कि groww के अकाउंट में पहुंचा, angel one के, जीरोधा के अकाउंट में पहुंचा, नहीं। जब तक कि आपका पेमेंट आपके अकाउंट से डेबिट होकर और Mutual Fund AMC के अकाउंट में क्रेडिट नहीं होगा 3 बजे से पहले पहले, और ये एक वर्किंग डे होना चाहिए, तभी आपका जो है उस सेम डे की NAV आपको मिल जाएगी। कोशिश कीजिए। और इस केस में जो मेरे पास कमेंट आए, लोगों ने मुझे बताया कि हमने मॉर्निंग में 11 बजे के आसपास ऑर्डर लगाया था, ट्रांजैक्शन हो गया था। फर्दर तो वही जानते होंगे, मैंने उनको बोला है कि आप फर्दर जो है कस्टमर केयर से पता कीजिए। उसके बाद कोई टेक्निकल एरर तो नहीं है, आपने चेक से पेमेंट तो नहीं किया, तब तो पॉसिबल ही नहीं है। यहाँ पर पेमेंट के लिमिटेशंस क्या हैं, आप यूपीआई से पेमेंट कीजिए, आप ऑनलाइन पेमेंट कीजिए, आप आरटीजीएस के थ्रू पेमेंट कीजिए। आरटीजीएस के थ्रू यदि पेमेंट करते हो तो आपको मिनिमम 30 टू 40 मिनट्स का टाइम लग जाता है, इससे ज्यादा भी लग सकता है, तो इतना टाइम गैप मेंटेन करके चलना पड़ेगा। आपके पास कंफर्मेशन ये आ जाना चाहिए कि आपका पेमेंट आपके अकाउंट से डेबिट होकर Mutual Fund AMC के अकाउंट में पहुंच गया है। यदि ऐसा हुआ है कि आपके अकाउंट से तो कट गया पैसा, लेकिन वो पैसा पहुंच गया बीच में, जो आपका ट्रांजैक्शन प्रोवाइडर है, जो groww है, angel one है, जीरोधा, एक्स वाई जेड जो भी है, उनके अकाउंट में पहुंच गया, उन्होंने आगे यदि पेमेंट नहीं भेजा, I don't know what is the procedure, यदि ऐसा प्रोसीजर है और ऐसा ही होगा, क्योंकि आप जब groww से पेमेंट कर रहे हो तो groww एक बीच में खड़ा हुआ है, आप उसको पैसे दोगे, वो आगे AMC को पैसे देगा। अब ये सब चीजें इंश्योर करने के बाद, और यही सेम चीज अप्लाई होती है रिडम्पशन के लिए, स्विच के लिए, 3 बजे से पहले पहले आपको जो है ऑर्डर पुट करना पड़ेगा, आपका पेमेंट सक्सेसफुल होना पड़ेगा, AMC के अकाउंट में पहुंचना रहेगा, ठीक है। यदि आप रिडम्पशन करते हो, स्विच करते हो, तब भी यही टाइम पीरियड की जो टाइम लाइन है यही है, ठीक है। कट ऑफ टाइम जो है 3 बजे का शाम का है, उससे पहले आपको करना पड़ेगा। अब जो NAV का डिफरेंस है वो कैसे होता है, क्या ये मैटर करता है? बहुत से लोग बोलेंगे नहीं, थोड़ा पैसा डालना है, क्या फर्क पड़ता है उससे, कोई बहुत फर्क पड़ता है। और केवल आपका पैसा नहीं है, करोड़ों रुपया रोज AMC के पास आ रहा है, इन एप्लीकेशंस के पास आ रहा है, तो उनको कितनी इनकम हो सकती है और जो कि गलत हो सकती है, उसका भी कैलकुलेशन अभी आपको मैं बोर्ड पर दिखाऊंगा। उससे पहले रोज शाम को रात को 11 बजे हर एक AMC को अपने Mutual Fund AMC की जो है NAV डिसाइड करनी पड़ती है यदि वो वर्किंग डे है। और यदि आपने आज मान लीजिए फ्राइडे को ऑर्डर लगाया है, आज वर्किंग डे था, तो next day Saturday and next to next day Sunday है, तो 2 दिन की NAV आपको एलोकेट नहीं होगी। नेक्स्ट वर्किंग डे जब होगा, यदि आपका पेमेंट AMC के पास नहीं पहुंचा है, तब आपको नेक्स्ट वर्किंग डे पर, तब वो उस दिन की जो रात को 11 बजे NAV डिसाइड होगी, उस दिन की NAV आपको एलोकेट कर दी जाएगी, उसके अकॉर्डिंग आपको यूनिट्स मिलेंगे। तो इस केस में ऐसा ही हुआ है कि मैंने एक तारीख को, मतलब फॉर एग्जांपल जो कस्टमर का, जो दर्शक का मैसेज आया था, एक तारीख को ऑर्डर पुट किया, ट्रांजैक्शन भी कर दिया, लेकिन उनको तीन दो दिन बाद यानी कि तीन तारीख की जो है NAV के अकॉर्डिंग यूनिट्स जो है एलोकेट कर देंगे। तो ऐसा हो क्यों रहा है? अब इस केस में नुकसान किसका है? इस केस में नुकसान केवल और केवल इन्वेस्टर का है। वो कैसे नुकसान है मैं आपको ये बताता हूं। NAV कम प्राइस पर यदि आप लोगे, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक्सिस का भी एग्जांपल लिया रैंडमली कि अल्फाबेटिकली कि ए ए फोर एक्सिस आ गया, मैंने वैसे ही ले लिया कि कोई ऐसा था नहीं। उसके बाद क्वांट बहुत चर्चा में रहता तो क्वांट का ले लिया। ये NAV जो है डायरेक्ट ग्रोथ प्लान की NAV दोनों की। एक्सिस की यदि बात करें, एक अप्रैल 2024 को डायरेक्ट प्लान की NAV 99.84 की थी और जी तीन अप्रैल 2024 को Axis small cap direct growth की प्लान की NAV एक सौ इक्कीस दशमलव इक्कीस पैसे थी। तो यहां से जो डिफरेंस आया है एक सौ एक दशमलव इक्कीस माइनस निन्यानवे दशमलव चौरासी, एक रुपए सैंतीस पैसे पर यूनिट्स का डिफरेंस आ गया है केवल और केवल तीसरे दिन पहुंचने तक NAV के अंदर। अब ये एक रुपए का डिफरेंस कितना भारी हो सकता है देखिए आप। यदि आपने निन्यानवे दशमलव चौरासी पैसे के हिसाब से यूनिट्स ली ली होती, एलोकेट होगी होती, आपको मिलती दस हजार सोलह यूनिट्स। यदि आपको मिली है यूनिट्स एक सौ एक दशमलव इक्कीस के हिसाब से, तब आपको मिली है नौ हजार आठ सौ अस्सी यूनिट्स। तब यहां पर जो गैप आ रहा है, डिफरेंस, जो आपको यूनिट्स कम मिली है एक सौ छत्तीस, तो आज तो अभी एक सौ एक रुपए इसकी NAV है, भविष्य में यदि आपको इसको पांच दस साल के लिए होल्ड करोगे तो ये क्या दो सौ रुपए नहीं पहुंचेगी NAV, ये चार सौ रुपए नहीं पहुंचेगी, पांच सौ रुपए नहीं पहुंचेगी? बिल्कुल पहुंचेगी। तब उस तरीके से सोचकर देखिए आपको कितना नुकसान होने वाला है। यदि आज की डेट में एक सौ छत्तीस रुपए की NAV से मैं इसको कैलकुलेट करता हूं एक सौ एक रुपए के हिसाब से, तो तेरह हजार सात सौ छत्तीस, तेरह हजार सात सौ छत्तीस रुपए लगभग का नुकसान आपको हो गया है। तेरह हजार, दस लाख रुपए के Investment पर, दस लाख रुपए की यदि आपने यूनिट्स परचेज की एट द रेट ऑफ 99.84 रुपए सा दस हजार सोलह यूनिट्स आएंगी, और दस लाख रुपए की एक सौ एक दशमलव इक्कीस पैसे पर करी तो नौ हजार आठ सौ अस्सी यूनिट्स आएंगी। डिफरेंस आता है एक सौ छत्तीस यूनिट का, जिसका वैल्यू बैठती है तेरह हजार सात सौ छत्तीस रुपए। अब ये पैसे किसकी जेब में गए? मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल यदि groww ने एक अप्रैल को ही यूनिट्स परचेज कर ली थी तो उनके पास तो दस हजार सोलह यूनिट्स आ गई, लेकिन आपको यूनिट्स मिली तीसरे दिन, तो आपको जो है एक सौ छत्तीस यूनिट्स कम मिली, या फिर जो आपका वैल्यूएशन होगा वो तेरह हजार सात सौ छत्तीस रुपए कम प्राइस का आपको माल मिला है। तो ये बीच का पैसा किसके पास गया? तेरह हजार रुपए केवल दस लाख रुपए के ऑर्डर में से। तो ये डिफरेंस हो गया। दूसरा, इससे भी बड़ा, थिंक पॉजिटिवली, इसकी वैल्यू बढ़ेगी। सबसे बड़ा पंगा यहां पर है, एक सौ एक नहीं रहेगी। आपने एक सौ एक रुपए के लिए नहीं खरीदा है, आपने एक सौ एक रुपए या निन्यानवे रुपए की NAV देखकर इस Mutual Fund को इसलिए खरीदा है कि पांच दस साल होल्ड करूंगा और इसकी NAV कम से कम दुगनी तिगुनी चार गुनी हो जाएगी। पिछले कुछ सालों में ऐसा हुआ है और भविष्य में हम यही सोचकर निर्णय करते हैं और होगा भी, जरूर होगा। तो उस नुकसान को सोचकर देखिए, इसके आगे यदि मैं एक जीरो और लगा दूं तो ये एक लाख सैंतीस हजार तीन सौ साठ रुपए बन जाता है।
और ये बहुत ज्यादा संभावना है, यदि लॉन्ग टर्म में आप होल्ड करोगे तो ये बिल्कुल हो सकता है। इसी प्रकार से यदि क्वांट की तरफ हम जाते हैं, जहां से मैंने वीडियो की शुरुआत की थी, तो 1 अप्रैल को दो सौ तिरपन रुपए बत्तीस पैसे की जो NAV थी डायरेक्ट प्लान की, और जी 3 अप्रैल को दो सौ अट्ठावन रुपए सैंतीस पैसे की NAV थी। यहां से जो डिफरेंस आया है पांच रुपए पांच पैसे की NAV का डिफरेंस आया है। यदि 10 लाख रुपए की आपने Investment की होती लमसम, तो आपको सेम डे यदि अप्रैल 1 को यूनिट्स एलोकेट हो गई होती, तब दो सौ तिरपन दशमलव बत्तीस पैसे की NAV के हिसाब से आपको मिली होती तीन हजार नौ सौ सैंतालीस यूनिट्स, ये वाली। लेकिन बाय डिफॉल्ट अनफॉर्चुनेटली कुछ भी कारण रहा उसका, आपको मिली दो सौ अट्ठावन दशमलव सैंतीस पैसे की NAV के हिसाब से तीन हजार आठ सौ सत्तर यूनिट्स। यहां पर डिफरेंस आया है। यदि मैं यूनिट्स की बात करूं, केवल इन्वेस्टर के व्यू से सोच रहा हूं मैं कि मुझे इतनी यूनिट्स कम मिली हैं, तो कोई सोच सकता है इतनी यूनिट्स का कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने वीडियोस में भी देखे बोलते हुए एक एक यूनिट का बहुत फर्क पड़ता है। और क्यों? मेरी जेब से पैसा जा रहा है ना, क्यों मिलेगा कम भाई? क्या आपको एक्सपेंस रेशियो हम लोग पे नहीं कर रहे हैं? और यदि आप कोई फीस नहीं ले रहे हो तो it is a very big scam. यदि आप पीछे से हिडन इस तरह की चीजें चल रही हैं, इसका जांच होना जरूरी है। यदि ऐसा हो रहा है, मैं कोई ऐसा क्लेम नहीं कर रहा हूं कि ऐसा हो रहा है और मेरे साथ ऐसा हुआ है, मेरे साथ हुआ नहीं है, क्योंकि मैं एप्लीकेशन के थ्रू यूनिट्स परचेज ही नहीं करता। मैं तो डायरेक्ट वेबसाइट पर जाता हूं, वहीं से सारे Mutual Fund जो भी Investment करना वहीं से करता हूं। 77 यूनिट्स की जो वैल्यू होती है at the rate of two fifty eight rupees per units, nineteen thousand eight hundred sixty six rupees, almost twenty thousand rupees, केवल 10 लाख रुपए का Investment. और केवल 10 लाख रुपए का Investment यहां नहीं होता है, 10,000 का भी करते हैं लोग, 1 लाख का भी करते हैं, 1 करोड़ का, 10 करोड़ का भी करते हैं। इसको 10 से मल्टीप्लाई कर दो, एक जीरो और लगा दो, एक लाख अट्ठानवे हज़ार ऑलमोस्ट 2 लाख रुपए हो गया, उसके ऊपर जाएगा। और केवल एक इन्वेस्टर का पैसा जा रहा है ऐसा नहीं है, 100, 200, 400, 1000 इन्वेस्टर रोज थोड़ा थोड़ा पैसा लगा रहे हैं ना। टोटल इनफ्लो कितना आ रहा है किसी स्कीम के पास, AMC के पास? यदि सारी स्कीम में इस तरह का कुछ झोल झाला चल रहा है तो देखिए कितना बड़ा SCAM ये हो सकता है। अब ये मोटा मोटा मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, इससे बचना कैसे है। इससे बचना तभी पॉसिबल है जब आप लोग थोड़े से जागरूक बनोगे। पूरा टाइमलाइन को फॉलो कीजिए। यदि आपने ऑर्डर लगाना है तो 12 बजे से पहले पहले लगा, 3 बजे की तो टाइमलाइन है, वो हमारे लिए टाइमलाइन तब नहीं कि हम ऐसा नहीं कि एक्सपर्ट एकदम से सिस्टम के अंदर घुसे हुए हैं, हमारा नेट भी परफेक्ट है, बैंकिंग सिस्टम भी परफेक्ट है, कहीं से भी टेक्निकल एरर आ सकता है, बाद में वो तो बोल देंगे टेक्निकल एरर था, आपका पेमेंट सक्सेसफुल नहीं हो पाया। यदि मुझे परचेज करना ही, मैं सुबह ही ऑर्डर लगा दूंगा अपना, 12 बजे से पहले पहले ऑर्डर प्लेस कर दूंगा, 10 बजे कर दूंगा, 11 बजे कर दूंगा, उससे पहले भी कर सकता हूं, पहले दिन भी कर सकता हूं, तो मुझे अगले दिन की NAV तो मिल ही जाएगी, ठीक है। तो एक्स्ट्रा सिक्योर सेफ्टी हमें ही लेकर चलनी पड़ेगी, ठीक है, नहीं तो ये घटनाएं घटती रहेंगी। उससे क्या होगा कि आपका पेमेंट एंश्योर हो जाएगा कि हाँ ठीक है कट गया। अपनी बैंक से पूछ भी लो कि पेमेंट हो गया भाई, वो तो अकाउंट में स्टेटमेंट आपको खुद ही दिख जाएगा, ऑनलाइन मैसेज भी आता है, एप्लीकेशन में दिखता है। आपको ये इंश्योर करना है कि आपकी तरफ से पेमेंट हो गया। प्लस कस्टमर केयर को कॉल लगा दो, क्या फर्क पड़ता है, मेरे इस तरह से यूनिट्स परचेज किए हैं, पेमेंट हो गया, आपके पास मेल भी आएगा कि that you have placed order of this this mutual fund, इतने रुपए का जो भी है वो मतलब मेल पर आपको पूरा मिल जाएगा। तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और आपसे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं आपको देता हूं, यदि आप किसी के साथ ऐसा हुआ है या फिर आपके जानने वाले के साथ किसी के साथ ऐसा हुआ है, क्योंकि बहुत से लोग ध्यान नहीं देते। अब एसआईपी के केस में दैट इज डिफरेंट, अमाउंट कम होगा लेकिन चलता है। यदि दो दिन बाद की NAV मिल जाएगी कोई दिक्कत नहीं, ऑटोमेटिकली वहां पे कुछ करने कोई नहीं जा रहा है। लमसम के केस में ये चीजें खेल झोल जो है होने की संभावना ज्यादा बनी रहती हैं। एसआईपी के केस में कोई दिक्कत नहीं है, कई बार चीजें एक दो दिन आगे पीछे भी हो जाती हैं, यदि कोई हॉलीडे आ गया, कुछ और मतलब चेंजेस हो रहे हैं, सिस्टम में चेंज हो रहे हैं, उस कारण से वो एक दो दिन डिले हो सकता है, वैसे वो भी नहीं होता है, ठीक है। तो यदि जानकारी अच्छी लगी है और ये अवेयरनेस आपको बाकी लोगों तक यदि उचित लगे तो फैलाने की आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वीडियो को लाइक और शेयर आप अवश्य कर सकते हैं। मिलते हैं कल फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राम राम, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।